दोस्तों एक बार फिर से welcome है आपका ipl स्पेशल रणतंत्र में। मेरा नाम है raunak, नमस्ते, जय हिंद। 25 दिसंबर 2022 मेरा बर्थडे था, मैं काफी खुश भी था। एक मिनट, बर्थडे की वजह से नहीं, इस वजह से क्योंकि india बांग्लादेश के खिलाफ अपनी टेस्ट सीरीज जीती थी जो कि जरूरत से ज्यादा कॉम्पिटिटिव हो गई थी। हमें लगा नहीं था कि बांग्लादेश वाले इतने नजदीक आ सकते हैं, लेकिन बांग्लादेश का अच्छा खेल दिखाने के बावजूद हमने दो मैचों की ये सीरीज जीती और उसके बाद पूरी दुनिया हॉलीडे मोड में चली गई, क्योंकि ये पता नहीं था कि ये वो दिन भी है जब हम rishabh pant को बहुत लंबे समय तक नहीं देख पाएंगे, क्योंकि उसके बाद rishabh pant का एक भयानक एक्सीडेंट हुआ, वो जख्मी हुए। उस वक्त तो पूरे देश में बस यही दुआ थी कि किसी तरह पंत जल्दी से जल्दी स्वस्थ हो जाएं। ये सारी दुआएं काम भी कर गई और rishabh pant ने इतनी तेजी से रिकवरी करी जितनी तेजी से वो गंजे स्पिनरों के खिलाफ रन बना <laughs> रन बनाते हैं। rishabh pant की रिकवरी वीडियो देखकर मुझे जो जीता वही सिकंदर के आमिर खान के बड़े भाई की याद आ गई, जो एक एक्सीडेंट में घायल हो जाते हैं और फिर साइकिल रेस के लिए ट्रेनिंग करते हैं, लेकिन रेस के लिए फिट नहीं हो पाते। लेकिन अपने स्पाइडरमैन ऋषभ की बात अलग है। चौदह महीने रिकवरी और रिहैब प्रोसेस में रहने के बाद कल rishabh pant को विकेट कीपिंग और बल्लेबाजी के लिए फिट घोषित कर दिया गया। तो हमने सोचा इसी खुशी में आज करते हैं दिल्ली की टीम का प्रीव्यू। अगले तीन पॉइंट हम आपको बताएंगे। पॉइंट नंबर वन, जाहिर सी बात है rishabh pant ही होने वाले हैं। पिछले कुछ समय से ये बात क्लियर हो गई थी कि ऋषभ ipl खेलेंगे और दिल्ली की कप्तानी करेंगे, लेकिन ये बात क्लियर नहीं थी कि क्या वो इतने फिट हो गए हैं कि विकेट कीपिंग करेंगे या नहीं। दिल्ली टीम के मालिक ने बोला था कि पहले सात मैचों के लिए rishabh pant सिर्फ बैटिंग करेंगे और उसके बाद बॉडी कंडीशन देखते हुए उनको विकेट कीपिंग की जिम्मेदारी दी जाएगी। लेकिन कल बीसीसीआई ने दिल्ली वालों को पहले ही खुशखबरी दे दी और कह दिया कि rishabh pant पहले मैच से ही विकेट कीपिंग कर सकते हैं क्योंकि वो पूरी तरह से फिट हैं। यही नहीं, बीसीसीआई सेक्रेटरी जय शाह ने भी कहा कि rishabh pant T twenty world cup भी खेल सकते हैं, यानी संजू भाई के लिए ipl शुरू होने से पहले ही एक और कंपटीशन आ गया। खैर, पॉइंट टू की बात करते हैं दिल्ली की स्ट्रेंथ के बारे में, और दिल्ली की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है उनकी भारतीय गेंदबाजी। दिल्ली वाले चाहें तो बीस के बीस ओवर भारतीय गेंदबाजों से फिकवा सकते हैं, क्योंकि उनके पास मुकेश कुमार, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल, खलील अहमद और ईशांत शर्मा है। अगर ऐसा हुआ तो दिल्ली के चार विदेशी खिलाड़ी पावर हिटर बल्लेबाज हो सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि ऐसा होगा, क्योंकि ऑनरिक नॉर्किया ने काफी टाइम से दिल्ली के लिए बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया है। कुलदीप यादव पिछले कुछ टाइम से भारतीय टीम के लिए एक्स फैक्टर साबित हुए हैं और दिल्ली के लिए भी होंगे। टेस्ट और वनडे से संन्यास ले चुके डेविड वार्नर का टी ट्वेंटी के लिए भी ये लास्ट साल है और ipl में जैसे ही कम ही खिलाड़ी हैं जिन्होंने वार्नर से बेहतर प्रदर्शन किया हो। ipl के अल्लू अर्जुन फ्लावर नहीं है भैया, ये फायर हैं और ये बात आपको इसी सीजन फिर से पता चलेगी। अब बढ़ते हैं पॉइंट नंबर तीन, दिल्ली की कमियों की। वैसे तो दिल्ली में बहुत कमियां हैं, जैसे मानसून में सड़कों पर पानी भर जाना और सर्दी में पोल्यूशन, लेकिन यहां पर क्योंकि हम क्रिकेट की बात कर रहे हैं तो हम पृथ्वी शॉ की बात करेंगे। डेविड वार्नर के साथ अगर एक बढ़िया सा पावर हिटर ओपनिंग पोजीशन में आ जाए तो दिल्ली की किस्मत संवर जाए, लेकिन पृथ्वी शॉ इतना टैलेंट होने के बावजूद टैलेंट होटल में छोड़कर मैदान में उतरते हैं। मेरी आंखें मुझे पूछने लगी हैं कि तुम पृथ्वी शॉ को देखने के लिए इतने एक्साइटेड क्यों रहते हो, जबकि देखने को तो कुछ मिलता नहीं। उम्मीद करता हूं अब की बार पृथ्वी दिल्ली की कमी नहीं बल्कि उनकी मजबूती साबित होंगे। इसी तरह दिल्ली के ऑक्शन से पहले रोमन पॉवेल, रिली रूजो और फिल सॉल्ट को जाने दिया, जो कि लंबे लंबे छक्के लगाने की काबिलियत रखते थे। इसके बदले उन्होंने हैरी ब्रुक को चार करोड़ में खरीदा, लेकिन ब्रुक पिछले साल हैदराबाद के लिए फुस पटाखा साबित हुए थे। तो मिडिल ऑर्डर में rishabh pant को छोड़कर जो खुद कमबैक कर रहे हैं, दिल्ली के पास कोई पावर हिटर है नहीं। ऐसे में क्या दिल्ली टॉप फोर में पहुंचेगी? मेरे हिसाब से, सॉरी मेरे क्या <laughs> संजू बाबा के भी हिसाब से क्या आपके हिसाब से हाँ या ना कमेंट बॉक्स में बताओ और ये भी बताओ कि rishabh pant के वापस आने पर आप कितने एक्साइटेड हो।
नहीं।
कमेंट बॉक्स ऐसा भरो कि rishabh pant खुद आके कमेंट करें कि भाई वाह क्या कमेंट किया है। चैनल भी सब्सक्राइब करके जाना, Facebook पे देख रहे हो तो हमारे पेज को जरूर लाइक करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग, कल मिलते हैं, जय हिंद।